नमस्कार दोस्तों, आपका अपना चैनल Youth Education Centre में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ने वाले हैं और ये upssssc syllabus के आधार पर वीडियो है। इसके पहले हम लोग ने क्या पढ़ा, सिंधु सभ्यता पढ़ा, उसके बाद वैदिक सभ्यता पढ़ा। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं जैन धर्म और बौद्ध धर्म। ठीक है, किसके बारे में? जैन धर्म और बौद्ध धर्म के बारे में हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेगा, बेल आइकन क्लिक करेगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत मिल जाए। तो वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहेगा। चलिए आइए शुरू करते हैं हम लोग। पहला प्रश्न हमारा क्या है? पहला प्रश्न कह रहा है, हम लोग पहले गौतम बुद्ध का परिचय जान लेते हैं। तो गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था? शुद्धोधन था। क्या था? शुद्धोधन। उनकी माता का नाम महामाया था तथा पत्नी का नाम यशोधरा और पुत्र का नाम राहुल था। गौतम बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोधन था, माता का नाम महामाया था, पत्नी का नाम यशोधरा और पुत्र का नाम राहुल था। अब महात्मा बुद्ध का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो महात्मा बुद्ध का जन्म तीन पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। कहाँ हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म के तीन रत्न थे। धर्म के, बौद्ध धर्म के तीन रत्न थे, बुद्ध, धम्म और संघ। अब हम लोग बौद्ध संगतियाँ देख लेते हैं, कौन सी बौद्ध, बौद्ध संगति कब हुई, इ-, कहाँ पे हुई और इसके शासक कौन थे, इसके अध्यक्ष कौन थे। तो देखिए, प्रथम बौद्ध संगति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। प्रथम बौद्ध संगति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? राजगृह में हुई थी। और उस समय शासक कौन था, किसके शासनकाल में? अजातशत्रु। और अध्यक्ष कौन था? महाकश्यप। तो प्रथम बौद्ध संगति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, राजगृह में, शासक अजातशत्रु और अध्यक्ष महाकश्यप। द्वितीय बौद्ध संगति, तो द्वितीय बौद्ध संगति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, स्थान है वैशाली और शासक कौन था? कालाशोक। द्वितीय बौद्ध संगति कालाशोक के शासक शासन में हुई थी। कहाँ पे? वैशाली में। इसके अध्यक्ष थे सबाकामी। तृतीय बौद्ध संगति, तो तृतीय बौद्ध संगति दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुई थी। कब हुई थी? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र, स्थान है पाटलिपुत्र और शासक कौन है? अशोक है। और इसके अध्यक्ष कौन है? मोगलीपुत्र। चतुर्थ बौद्ध संगति, तो चतुर्थ बौद्ध संगति प्रथम शताब्दी में हुई थी। कब हुई थी? प्रथम शताब्दी में। कहाँ पे? कुंडलवन। और इसके शासक कौन थे? कनिष्क। चतुर्थ बौद्ध संगति कुंडलवन में हुई थी और इसके शासक हैं कनिष्क और अध्यक्ष वसुमित्र अश्वघोष थे।
पंचम बौद्ध संगति 640 ईस्वी, स्थान कन्नौज और शासक हर्षवर्धन, इसके अध्यक्ष थे वेन सांग। ये रही आपके बौद्ध संगतियाँ। अगला प्रश्न क्या है? त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, तो त्रिपिटक धर्म ग्रंथ बौद्ध का है। त्रिपिटक धर्म ग्रंथ बौद्ध का है। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने किस स्थान पर महापरिनिर्वाण मृत्यु को प्राप्त किया था? महापरिनिर्वाण का अर्थ है मृत्यु। कहाँ पे प्राप्त किया था? तो कुशीनगर में। किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो कौन था? धर्मपाल। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो अशोक के द्वारा। तृतीय बौद्ध संगति को संरक्षण अशोक के द्वारा प्राप्त किया गया था। अगला प्रश्न है, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना किस भाषा में की गई थी? तो ये पाली भाषा में की गई थी बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना। अगला प्रश्न है, किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ? तो अशोक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का क्या हुआ? गमन हुआ। सांची क्यों विख्यात है? तो सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है। सांची का स्तूप सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप स्तूप है, इसलिए विख्यात है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति कौन था? तो सुभद्र था। बौद्ध धर्म ब, ब, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में शिक्षित दीक्षित किए जाने वाला अंतिम व्यक्ति कौन था? सुभद्र था। अगला प्रश्न क्या है, मठ और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो मठ और स्तूप आपके बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगला प्रश्न है, बौद्ध और जैन धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? ये बिंबिसार के शासनकाल में दिए थे। बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों के उपदेश बिंबिसार, ये हर्यक वंश का संस्थापक बिंबिसार। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिए थे। और सारनाथ का पुराना नाम क्या है? ऋषि पत्तनम। अगला प्रश्न है, बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो महाप्रजापति गौतमी थी। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला महाप्रजापति गौतमी थी। बोध गया स्थित है, तो बोध गया कहाँ स्थित है? बिहार में। अगला प्रश्न है, जातक किसका ग्रंथ है? तो जातक बौद्ध का ग्रंथ है। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। जिस महात्मा बुद्ध ने प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में, तो क्या कहलाता है? धर्मचक्र प्रवर्तन। अगला प्रश्न है, बौद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है। बौद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या था? घोड़ा था। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये वैशाली में की गई थी गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम शून्यवाद, शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है। तो कौन थे? नागार्जुन थे, जो बौद्ध दार्शनिक थे, सर्वप्रथम शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन किए थे। किसे एशिया रोशनी, light of Asia, the light of Asia कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध को, गौतम बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। अगला प्रश्न है, महात्मा बुद्ध किस क्षत्रिय कुल के थे? तो महात्मा बुद्ध शाक्य क्षत्रिय कुल के थे। अगला प्रश्न है, बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? तो बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिए थे। बौद्धों का रामायण कहा जाता है तो बुद्ध चरित, और इसके रचयिता कौन है? अश्वघोष है। बौद्धों का रामायण क्या है? बुद्ध चरित, और इसके रचयिता है अश्वघोष। अगला प्रश्न है, किसके समय में बौद्ध धर्म स्पष्टतः दो स्वतंत्र संप्रदाय हीनयान और महायान में विभाजित हुआ? तो कनिष्क। कनिष्क के समय बौद्ध धर्म दो भागों में विभाजित हो गया, एक आपका हीनयान में और दूसरा महायान में। अगला प्रश्न है, महावीर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। ठीक है, इनके पिता और माता का नाम क्या था? तो इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था और माता का नाम त्रिशला था। अब हम जित बौद्ध धर्म के प्रश्न था, अब हम जैन धर्म के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं बनने वा महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनको हम लोग पढ़ने वाले हैं। अगला प्रश्न क्या है, महावीर ने अपना उपदेश किस भाषा में दिया? तो महावीर ने अपना उपदेश प्राकृतिक अर्धमागधी भाषा में दिए। महावीर के अनुयायियों को मूलतः क्या कहा जाता था? तो निग्रंथ कहा जाता था। महावीर के अनुयायियों को मूलतः निग्रंथ कहा जाता था। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के त्रिरत्न हैं। तो जैन धर्म के त्रिरत्न कौन कौन है? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। ये जैन धर्म के तीन रत्न हैं, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी का बचपन का नाम था? तो बचपन का नाम उनका वर्धमान था। महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था। अगला प्रश्न है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म वैशाली, कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे? तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर ऋषभदेव थे। ऋषभदेव जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर थे? तो तेईसवें पार्श्वनाथ थे। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ थे। जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म कुल कितने तीर्थकर हुए? तो चौबीस हुए थे। कितने हुए थे? चौबीस। महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो इनका क्षत्रिय गोत्र क्या था? जांत्रिक था। महावीर का जन्म जांत्रिक क्षत्रिय गोत्र में हुआ था। महावीर की माता कौन थी? तो इनकी माता का नाम था त्रिशला।
महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो महावीर की मृत्यु पावापुरी में हुई थी। महावीर का मूल नाम क्या था? तो महावीर का मूल नाम वर्धमान था। अगला प्रश्न है, कौन से धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं? कौन से धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं? तो वो है आपका हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म और जैन धर्म। ये तीन धर्म पुनर्जन्म में क्या करते हैं? विश्वास करते हैं। अगला प्रश्न है, महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की थी? तो पावापुरी में। महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की थी? पावापुरी में। अगला प्रश्न है, जैन ग्रंथ कल्पसूत्र के रचयिता हैं? तो जैन ग्रंथ कल्पसूत्र के रचयिता हैं भद्रबाहु। कल्पसूत्र के रचयिता कौन है? भद्रबाहु। अगला प्रश्न है, परिशिष्ट पर्व जो जैन धर्म से संबंधित रचना के रचयिता हैं। परिशिष्ट पर्व जो जैन धर्म से संबंधित है उस उस रचना के रचयिता कौन है? तो वो है हेमचंद्र। अगला प्रश्न है, जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर हुए महावीर स्वामी। जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थकर कौन थे? कौन हुए? महावीर स्वामी। और ये इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, बहत्तर वर्ष की आयु में महावीर की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में कहाँ पर हुई थी? तो ये पावापुरी राजगीर, और कहाँ है? बिहार में है। बहत्तर वर्ष की आयु में महावीर की मृत्यु हो गई थी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व पावापुरी राजगीर में। ठीक है, तो अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।